नमस्कार दोस्तों, good afternoon, very good afternoon to all of you. मैं शांतनु शुक्ला आप सभी दोस्तों का बैंकर्स अड्डा डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल adda247 पे हार्दिक स्वागत करता हूं। सुबह की जो क्लास आपकी नहीं हो पाई थी, आपकी इसी foundation batch की जो क्लास zero to hero की जो आपकी Boat and Stream की क्लास नहीं हो पाई थी, वो क्लास दोबारा से शेड्यूल की गई। तो भाई आ, जैसा कि हमने आपसे पहले ही बताया था कि क्लासेस आपकी कैंसिल नहीं, मतलब क्लासेस आपकी ऐसा नहीं होगा कि आपको क्लास का लेकर के नुकसान हो जाए। अगर कोई क्लास आपकी कैंसिल होती है किसी भी कारणवश तो वो दोबारा से ज़रूर शेड्यूल की जाएगी। उसी क्रम में आज यहाँ पे सवा तीन बजे थ्री फिफ्टीन पे इस चीज़ को लेकर के हम आपके सामने जुड़े हैं। इसके जस्ट बाद सवा चार बजे चार बज के पंद्रह मिनट पे संतोष रे सर एडिटोरियल का सेशन लेके जुड़ेंगे, जो कि सुबह आपकी क्लास नहीं हो पाई थी, राइट। तो चलिए दोस्तों, आज आपकी इस फाउंडेशन क्लास की तिरपन फिफ्टी थर्ड नंबर की क्लास है, ठीक है। और इस क्लास में हम लोग Boat and Stream का डिस्कशन करने वाले हैं। अर्थमेटिक का लास्ट टॉपिक आप कह सकते हो, क्योंकि इसके बाद फिर परमुटेशन, कॉम्बिनेशन और प्रोबेबिलिटी करना है, फिर हमें डीआई करना है, ठीक है। तो आपकी यहाँ एक तरीके से देखा जाए तो अर्थमेटिक आज आपकी फिनिश हो जाएगी और अब बस जबरदस्त तरीके से आपको दोस्तों प्रैक्टिस ही करना है, ठीक है। जबरदस्त तरीके से आपको प्रैक्टिस करना है। आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं सबसे पहले Boat and Stream में क्या बेसिक पॉइंट्स होते हैं, कौन कौन से बेसिक कंसेप्ट हम लोग यूज करते हैं। सबसे पहले बेसिक पॉइंट्स की चर्चा करेंगे, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस पे आ जाएंगे, ठीक है। अब आप लोग की जिम्मेदारी ये बनती है सेशन को शेयर करें दोस्तों, अपने दोस्तों तक इस इंफॉर्मेशन के पहुंचे, इस इंफॉर्मेशन को पहुंचाएं कि सुबह वाली क्लास ही आपकी दोबारा से शेड्यूल की गई है, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होगा, बिल्कुल वैसे जाने पहचाने बच्चे बहुत सारे दिख रहे हैं, दीपक कुमार जी, शैलेंद्र राममूर्ति शर्मा जी, आवेज खान, ठीक है, नीलिमा जी, Sunil Sahu. Very good afternoon to all of you दोस्तों। एक बार फिर से चलिए शुरुआत करते हैं। देखो बेसिक पॉइंट्स में हम आपको बता दें, हमेशा ध्यान रखिएगा, ये Boat and Stream जो आपका टॉपिक होता है इसमें हर तैरने वाली वस्तु को हम लोग नाम देते हैं बोट का, ठीक है। हर तैरने वाली वस्तु को हम लोग नाम देते हैं बोट का। तो बोट की स्पीड को ध्यान रखिएगा, स्पीड ऑफ बोट, यहाँ पे हम लोग लिख रहे हैं दोस्तों स्पीड ऑफ बोट। इसको हम लोग यहाँ पे एक सिंबल, देखो जो सिंबल हम यहाँ पे एज्यूम करेंगे वो सिंबल हम लोग पूरे टॉपिक में यूज करेंगे। Speed of boat in still water, यानी शांत जल में जो नाव की चाल है उसके लिए दोस्तों जो हम लोग सिंबल यूज कर रहे हैं वो हम यूज कर रहे हैं यू, ठीक है। और मेरे भाई स्पीड ऑफ करंट ध्यान रखिएगा, जब आप कोई भी नाव नदी में लेकर के उतरते हो तैरने के लिए तो उस कंडीशन में क्या होता है, बोट की अपनी स्पीड होती है, खुद की स्पीड, जो कि शांत जल में यूं कह सकते हो तालाब में अगर कोई बोट अगर तैरे, ठीक है, तालाब का पानी स्थिर होता है, तो उस कंडीशन में शांत जल में जो नाव की चाल है उसके लिए हमने you symbol इस्तेमाल किया। और साथ ही साथ स्पीड ऑफ करंट, ठीक है, स्पीड ऑफ करंट यानी कि जो धारा की चाल है, जो नदी आपकी प्रवाह, नदी आपकी प्रवाहित हो रही है, नदी की जो चाल है, उस स्पीड के लिए मैंने जो सिंबल यूज किया वो हमने we use कर लिया। अब जरा इमेजिन करके देखो, सपोज आपने अपनी बोट को, ये आपकी दोस्तों बोट है, और आपने अपनी बोट को मेरे भाई क्या किया है, अपनी बोट को आप नदी में लेकर के उतर गए। अब अगर नदी में लेकर के उतर गए तो आपकी बोट की स्पीड तो कुछ ना कुछ है ही है भाई, यहाँ पे बोट की स्पीड कितनी है, यू है। और जो आपकी नदी है दोस्तों, इस नदी की चाल को मैंने वी माना है, नदी की चाल हमारी नदी धारा की स्पीड हमारी वी है, ठीक है।
आप लोग बस इतना कहना कि जब तक हम बेसिक कंसेप्ट्स की चर्चा कर रहे हैं, सवालों तक नहीं पहुंच रहे हैं, तब तक आप इस सेशन को शेयर करें मेरे भाई, बस, ठीक है। Okay, good afternoon, very good afternoon भाई, ठीक है। तो अब यहां पे हमने u और v assume किया है मेरे भाई। तो अब इस स्पीड को जब आपकी Boat, ध्यान रखें, जब आपकी Boat दोस्तों धारा की दिशा में जा रही हो तो इस गति को हम लोग कहते हैं डाउन स्ट्रीम मोशन, ठीक है। इस गति को हम लोग कहते हैं डाउन स्ट्रीम, यानी इसी को हम लोग कह सकते हैं अनुप्रवाह गति, ठीक है। इसी को हम लोग कह सकते हैं अनुप्रवाह गति या धारा की अनुकूल दिशा में, कुछ भी ऐसा हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो गति होती है इसके लिए हमने यहाँ पे एक अलग ही सिंबल यूज कर दिया। हमने यहाँ पे सिंबल यूज किया है एक्स, यानी अगर हम कहीं पे भी एक्स लिखेंगे तो समझ जाना, Boat एंड स्ट्रीम टॉपिक में अगर हम कहीं पे भी एक्स लिख रहे हैं तो आप ये समझ जाना कि हाँ भाई यहाँ पे हम बात कर रहे हैं धारा की दिशा में, यानी डाउन स्ट्रीम स्पीड की बात कर रहे हैं। और ये होगा क्या, आप सबको दिख रहा है कि इस दौरान आपकी नाव, जब नाव आपकी धारा की दिशा में जा रही हो तो उस दौरान नाव जितनी भी दूरी तय करेगी वो किस गति से करेगी, अपनी खुद की स्पीड प्लस धारा की स्पीड, दोनों इफेक्टिव स्पीड का योगफल हो जाएगा। यानी आप कहोगे यहां पे u plus we, ठीक है इतना। अब इसी के साथ साथ अगर सपोज आप किसी दिन खतरों के खिलाड़ी बनने के मूड में आपने क्या किया, धारा की विपरीत दिशा में आप अपनी नाव को लेके जा रहे हैं। देखो नदी हमारी इस दिशा में जा रही है, वी की स्पीड, नदी की प्रवाह वही है, और आप अपनी नाव को विपरीत दिशा में ले जा रहे हो, तो दोस्तों ये जो आपकी गति कहलाती है ये अप स्ट्रीम गति कहलाती है। अप स्ट्रीम का मतलब होता है दोस्तों ऊर्ध्व प्रवाह, ठीक है, यानी प्रतिकूल दिशा में, कुछ भी कह सकते हो आप, ऊर्ध्व प्रवाह, ये है आपकी ऊर्ध्व प्रवाह यानी धारा की प्रतिकूल दिशा में, अप स्ट्रीम बोल सकते हो इसे, अप स्ट्रीम बोला जाता है। तो यहां पे ये डाउन स्ट्रीम आपने देख लिया, और अप स्ट्रीम गति क्या होती है, जब आपकी नाव धारा की विपरीत दिशा में जा रही हो। यहां पे जब आपकी नाव कितनी भी कुछ भी दूरी तय करेगी तो वो किस स्पीड से करेगी, तो नाव की चाल माइनस धारा की चाल, ठीक है, Boat की स्पीड माइनस स्ट्रीम की स्पीड, धारा की चाल। अच्छा क्यों ऐसा कह रहे हैं, क्योंकि आपको दिख रहा होगा कि यहां पे नदी उस नाव की चाल का विरोध कर रही है, दिख रहा है सबको, यहां पे जो नदी है वो अपोज कर रही है मेरे दोस्तों। आप खुद देखें, अगर आप नदी में तैरते हैं तो अगर आप धारा की दिशा में तैर रहे हैं तो यहां पे आपको नदी का सपोर्ट मिलता है, आपकी स्पीड बढ़ जाती है। जैसे ही आप विपरीत दिशा में जाते हैं आपको तैरने में असमर्था, असमर्थता होती है, यानी आप थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल हो जाते हो क्योंकि आपकी स्पीड घट जाती है। रीजन उसका क्या है कि नदी आपका विरोध करती है। तो यहां पे जो आपके लिए जो सिंबल मैंने यूज किया दोस्तों वो हमने यूज कर दिया वाई, और ये स्पीड क्या होगी भाई, u माइनस we, ठीक है। तो यहां से मुझे दो पॉइंट्स मिल गए कि अगर आपको up stream down stream, down stream का मतलब क्या हुआ, दोनों का सम, अप स्ट्रीम का मतलब दोनों का डिफरेंस। यहां से कुछ रिजल्ट हमारे सामने निकल के आया, अब रिजल्ट पे जरा फोकस करें। यहां से कुछ हम लोगों ने रिजल्ट निकाला। अगर हम इसी, अगर इसको हम पहली इक्वेशन माने और इसको दोस्तों हम लोग दूसरी इक्वेशन माने और पहली इक्वेशन दूसरी इक्वेशन को हम ऐड कर दें तो v और v मेरा टर्मिनेट हो जाएगा, u और u मिलके 2u, और 2u की वैल्यू अगर x प्लस वाई के बराबर, तो यहां से आपको दिख रहा है कि u की वैल्यू जो होगी, यहां पे आप सबको दिख रहा होगा कि u की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी x plus y divide by two के बराबर।
U की वैल्यू दोस्तों कितनी हो जाएगी, x plus y divide by two. Similarly अगर हम एक एक पहले इक्वेशन से दूसरे इक्वेशन को घटा दें तो यहां से मुझे x माइनस वाई मिलेगा और v और v जुड़ के टू वी हो जाएगा, तो यहाँ पे v की वैल्यू हो जाएगी x minus y divide by two के बराबर। तो यहां से मुझे x u की वैल्यू मिल गई, यहां पे मुझे v की वैल्यू मिल गई, ठीक है। गोपाल तिवारी जी कह रहे हैं आज शासन लेट कैसे हुआ? <laughs> शासन नहीं है, हाँ किसी का शासन नहीं चल रहा है, ठीक है भाई। U और v की वैल्यू आप सबको पता चल गई है। अच्छा, इसकी हेल्प से हम कुछ और चीजें कर सकते हैं, जैसे अब यहाँ पे कुछ नोट पॉइंट, यहां तक तो कहानी क्लियर है। यानी आपको अगर दोस्तों, अगर आपको u और v की वैल्यू पता चल गई है ना, u और v मतलब क्या है, अगर आपको सपोज x और y की वैल्यू पता चल गई, यानी डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम अगर आपको पता है, तो अगर आपको नाव की चाल निकालनी है तो दोनों को जोड़ के आधा कर देना, अगर आपको धारा की चाल निकालनी है तो दोनों को घटा के आधा कर देना। इतना तो मिल गया। अब यहां से कुछ और स्पेशल पॉइंट नोट पॉइंट करके आप लिख लेना। हम अगर रेशियो पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, ठीक है, अगर हम रेशियो पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो अगर हम u अपॉन v करते हैं, जरा ध्यान से देखो, अगर हम u अपॉन v करते हैं दोस्तों तो क्या आपको लग रहा है दो और दो कट ही जाएगा, डिवाइड करने पे आपको मिलेगा x plus y upon x minus y. एक पॉइंट तो आपको ये मिला नोट में। दूसरा पॉइंट ये, अगर हम इक्वेशन वन और इक्वेशन टू का रेशियो ले लें तो x अपॉन वाई की वैल्यू जो आपको मिलती है वो मिल जाती है u plus v upon u minus v के बराबर। ये दो पॉइंट आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, इनको नोट करके लिखना, ठीक है। ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत जगहों पे इनका यूज आएगा। आई होप कि इतनी कहानी क्लियर हो गई होगी, ठीक है। ये आपके बेसिक कुछ पॉइंट्स रहे, ये आपके बेसिक कंसेप्ट्स हैं। अब इसके बाद हम सवालों से शुरू करने चल रहे हैं। यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो पूछ लो। अगर सब कुछ क्लियर हो गया हो अब तक तो एक बार सारे लोग थम्स अप कर दो, सेशन को लाइक कर दो मेरे दोस्तों, और उसके बाद हम लोग ताबड़तोड़ सवालों की स्टार्टिंग करते हैं, ठीक है। अगर अब तक की कहानी क्लियर हो चुकी है तो एक बार सारे लोग थम्स अप कर दो, बता दो कि हाँ सर रेडी है क्वेश्चंस के लिए। ताबड़तोड़ परफॉर्म करना है, दस से पंद्रह सवाल हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज के सेशन में, ठीक है। क्लियर? बढ़ा जाए आगे भाई। ओके, तो चलिए भाई पहले सवाल पे बढ़ते हैं हम लोग। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, आप इसका इस इस पॉइंट का आप स्क्रीनशॉट लेना, इस स्लाइड का पूरे स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है भाई। लीजिए पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे, और ऑप्शन नहीं है कि तुक्का मार दो, टाइमर स्टार्ट होता है। चलो ओके, एक्स अपॉन वाई बेटे क्या था कि आपको बस डिवाइड करना था। देखो अलग अलग आपको एक्स की वैल्यू क्या मिली थी, u plus v upon two, v y की वैल्यू क्या मिली थी आपको, x की वैल्यू क्या मिली थी, u प्लस वी, y की वैल्यू क्या मिली थी, u minus v, x upon y कर दो, u plus v upon u minus v, बस, ठीक है।
निखिल धामा, निखिल धामा भाई बहुत गुस्से में दिख रहे हैं, क्या बात है बेटे, बताया जाए। अभी इस क्वेश्चन को जरा देखा जाए तो आपसे कहा गया कि a boat can travel with a speed of 13 kilometre per hour in still water, यानी आपको पता चल गया कि आपको यू की वैल्यू पता है 13 किलोमीटर प्रति घंटे। आपको क्वेश्चन में जो डेटा दिया जाए उस चीज को आप बस लिख दो, ठीक है। यू की वैल्यू आपको मिल चुकी है 13 किलोमीटर पर आवर के बराबर भाई, शांत जल में नाव की चाल। फिर बोला गया speed of stream 4 kilometre per hour, यानी v की वैल्यू आपको दे रखा है 4 किलोमीटर प्रति घंटे। V की वैल्यू मिल गई आपको 4 किलोमीटर पर आवर, u की वैल्यू मिल गई 13 किलोमीटर पर आवर। फिर आपसे कहा जा रहा है कि find the time taken by the boat to go 68 kilometre down stream. अब मुझे इतना बताओ कि डाउन स्ट्रीम में जाने में आपसे टाइम पूछा जा रहा है, तो डाउन स्ट्रीम स्पीड तो पहले बताओ। डाउन स्ट्रीम स्पीड एक्स क्या होती है दोस्तों? डाउन स्ट्रीम स्पीड अगर आपसे पूछी जाएगी तो आप एक मिनट फिर से देख लो, स्पीड ऑफ द स्ट्रीम सही है, यहाँ पे 13 है। अब अगर आपसे डाउन स्ट्रीम स्पीड पूछ रहे हैं, इसका मतलब डाउन स्ट्रीम क्या होता है, you plus we, यानी 13 प्लस 4 ऐसे लिखोगे आप। 13 प्लस 4 की वैल्यू कितने के बराबर, 17 के बराबर। यहां तक कहानी क्लियर। अब अगर 17 किलोमीटर प्रति घंटे आपको डाउन स्ट्रीम स्पीड मिल गई तो आपसे टाइम पूछा गया। टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यही होता है। डिस्टेंस कितनी है भाई, 68 किलोमीटर, स्पीड कितनी है 17, तो 68 अपॉन 17 यानी जवाब 4 घंटे के बराबर। ठीक है ना। इतना देखो कितना छोटा सा सवाल कहां से शुरू हो रहा है, अभी इसी सेशन का अंत देखना किस लेवल के सवाल के साथ होगा। तो ये अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, तो सेशन के लास्ट के सेशन के लास्ट तक कनेक्ट रहे। बहुत सारे शॉर्ट अप्रोचेस, बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक आपको इस जगह पे देखने को मिलेगी, ठीक है। निखिल धामा जी कह रहे हैं नींद आ रही है, अच्छा कोई ना बेटे, एक पढ़ लो थोड़ी देर, आ जाओ इस क्वेश्चन पे भाई फटाफट से। ये आपका टाइमर स्टार्ट होता है, शुरू किया जाए एकदम ताबड़तोड़ आंसर करना भाई, और सबसे पहले आंसर देने की कोशिश करें आप सारे लोग। बस रितु रिया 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 रिया, क्या बात है, खाली बस तीन ही चार रिया दिख रही है, और प्रिया भी है, शशांक दत्त, अच्छा बीच में भाई, ठीक है ठीक है भाई, टाइम अप, ओके। अब जरा देखा जाए यहाँ पे <clears throat> क्या बोला आपसे, सब, सबसे पहले क्या बोला गया, a boat running down stream, ठीक है, जब वो आपकी नाव डाउन स्ट्रीम में जाती है, ठीक है, जब आपकी नाव डाउन स्ट्रीम में जाती है तो उस कंडीशन में 16 किलोमीटर की दूरी 2 घंटे में, 16 किलोमीटर की दूरी अगर 2 घंटे में डाउन स्ट्रीम में तय की गई, तो यानी डाउन स्ट्रीम स्पीड आपको मिल गई ना 16/2 बराबर कितने के दोस्तों, 8 किलोमीटर प्रति घंटे मिल गई डाउन स्ट्रीम स्पीड। फिर बोला गया है कि for covering the same distance, उसी डिस्टेंस को कवर करने में इसको 4 घंटे का टाइम लगता है, यानी कब, जब भाई वो अप स्ट्रीम में मूव करती है, यानी धारा के विपरीत दिशा में, तो इस कंडीशन में y की वैल्यू क्या मिल जाएगी, 16/4 का मतलब हो गया 4 किलोमीटर पर आवर। अब आपसे कहा जा रहा है कि what is the speed of boat in still water, यानी शांत जल में नाव की चाल पूछी जा रही है। ये बताओ आप मुझे, अगर आपको x की वैल्यू मिल गई, y, y की वैल्यू मिल गई और आपसे u की वैल्यू पूछी जा रही है, तो मैंने कहा था ना दोनों को जोड़ के आधा कर देना। हमेशा ध्यान रखना, अगर आपको दोस्तों बोट की, ओ सॉरी, अगर आपको डाउन स्ट्रीम स्पीड पता है, अप स्ट्रीम स्पीड पता है, तो दोनों को जोड़ के आधा कर देना बस, और कुछ नहीं करना। तो दोनों को जोड़ के आधा करोगे यानी क्या करोगे आप, eight plus four divide by two, आठ चार बारह बटे दो का मतलब हो गया छह किलोमीटर प्रति घंटे। आंसर आ गया, क्लियर आ गया आपका आंसर, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें। अगले क्वेश्चन पे बढ़ा जाए मेरे भाई, सिक्स किलोमीटर पर आवर बिल्कुल भाई सही है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, ठीक है। इशित सिंह जी सही है बेटे, तबीयत सही हो गई मेरी अब, ठीक है। आइए अगले सवाल पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, टाइमर, ठीक है। उन्हीं चीजों को धीरे धीरे करके आगे बढ़ा रहे हैं, जितना भी आप लोगों ने सबसे पहले बेसिक कंसेप्ट सीखा, सीख लिया। उसके बाद एक बहुत छोटा सवाल मैंने आपको दिया, यूज करना सीखा उन कंसेप्ट को। सवाल के दूसरे नंबर पे आए तो थोड़ा सा और आगे कहानी बढ़ी, थोड़ा तीसरे नंबर पे और आगे कहानी बढ़ी, इस तरीके से आप चीजों को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। अभी इसमें बोला गया दोस्तों क्या कि थ्री फोर्थ किलोमीटर, तीन चौथाई किलोमीटर की दूरी इतने मिनट में, ठीक है। और कब, जब बोला गया है देखो a man can row three quarter यानी three fourth, three fourth of a kilometre against the stream. Against the stream का मतलब क्या हुआ मेरे भाई कि आपको अप स्ट्रीम मिलेगी, वाई की वैल्यू मिलेगी। बोला गया तीन बटे चार किलोमीटर की दूरी और इतने मिनट में, ग्यारह चौक चौवालीस एक कितना लिखा हुआ है दोस्तों, पचपन, ग्यारह चौक चौवालीस एक पैंतालीस बटे चार। तो पैंतालीस बटे चार जो मिनट लिखा हुआ है इसको जरा घंटों में कन्वर्ट करो कितना आएगा, यहां पे लिख देते हैं, ये हमारा लिखा हुआ है फोर्टी फाइव बाई फोर मिनट। और एक मिनट को जब हम घंटों में कन्वर्ट करते हैं, मिनट को जब घंटों में कन्वर्ट करोगे तो क्या करोगे, साठ से डिवाइड करोगे। तो मैंने साठ से डिवाइड कर दिया, पंद्रह से काटो ऊपर आ गया तीन और पंद्रह गुणे चार साठ, यानी कितना आ गया तीन बटे चार घंटे के बराबर। अब इस वैल्यू को आप डिवाइड करोगे किससे, तीन बटे चार घंटे से। ऐसे आप करोगे ना, डिवाइड बाई कितना, थ्री बाई फोर, दिख रहा है आप सबको। तो y की वैल्यू आपको एक के बराबर मिल गई क्या, एक किलोमीटर प्रति घंटे बताया जाए, वन किलोमीटर पर आवर आप सबको मिल चुका है। सिमिलरली आप आ जाओ दूसरे दूसरे पॉइंट पे, यहां पे कितना मिनट दिया है, सेवन एंड हाफ मिनट, यानी इसको आप लिख सकते दो सौ चौदह एक पंद्रह बटे दो मिनट, ये मिनट में है, इसको घंटों में कन्वर्ट कर दो, कैसे आप साठ से डिवाइड करोगे, कैंसिल करो, यहाँ पे कितना आ जाएगा, कितने के बराबर, पंद्रह गुणे चार साठ, ठीक है। और ये वैल्यू हो गई आपकी one upon eight are are के बराबर। हमने अभी देखो ये ये पोर्शन हमने क्या किया, हमने इसी मिनट को घंटों में कन्वर्ट किया, एक घंटे के कितना आ गया, एक बटे आठ घंटे।
अब आप ये बताओ डाउन द स्ट्रीम का मतलब आप यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, एक्स की वैल्यू। ये एक्स क्या है आपका, डाउन स्ट्रीम स्पीड। कितने किलोमीटर, थ्री फोर्थ किलोमीटर, थ्री फोर्थ किलोमीटर। और दोस्तों डिवाइड बाई कितना, आपने टाइम कितना निकाला है, एक बटे आठ घंटे, एक बटे आठ कर दो। अब इसको जब एक बटे आठ करोगे तो ये वैल्यू कितने के बराबर, देखो थ्री बाई फोर लिखोगे, डिवाइड की जगह पे मल्टीप्लाई, और ये हो जाएगा एट, यानी यहां से वैल्यू मिल गई सिक्स किलोमीटर पर आवर। यानी आपको क्या पता चल गया, आपको दोस्तों यहाँ पे डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम स्पीड पता चल गई। आप अगर ध्यान से देखें तो डाउन स्ट्रीम स्पीड आपको एक्स की वैल्यू मिल गई है छह किलोमीटर प्रति घंटे, और आपको अप स्ट्रीम स्पीड वाई की वैल्यू मिल चुकी है एक किलोमीटर प्रति घंटे। भाई ये आपका डाउन स्ट्रीम ही तो है, ये आपकी डाउन स्ट्रीम स्पीड, और ये आपको क्या मिला है, अप स्ट्रीम स्पीड। अब अगर आपको डाउन स्ट्रीम स्पीड और अप स्ट्रीम स्पीड मिल चुका है तो आपसे पूछा गया शांत जल में आदमी की चाल। आप सबको पता है अगर u की वैल्यू पूछी गई तो दोनों को जोड़ के आधा करना है, तो x plus y divide by two करना है आपको। क्लियर इतना? तीन बटे सोलह होगा। अरे यार शिट, चार गुणे चार सोलह, हाँ जी बिल्कुल। यहाँ पे कितना आता, तीन बटे सोलह आएगा, बिल्कुल यहाँ पे तीन बटे सोलह आएगा, और तीन बटे सोलह का मतलब ये वैल्यू थ्री बाई फोर है, तो मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटीन अपॉन थ्री करोगे, तीन से तीन कैंसिल, ये कैंसिल, यहाँ पे आ जाएगा चार के बराबर, चार किलोमीटर प्रति घंटे। एग्जैक्टली यहाँ पे थ्री अपॉन और नीचे सिक्सटीन था ना, हमने थ्री बाई फोर ही लिखा था, तो ये हमारा थ्री बाई सिक्सटीन था, एग्जैक्टली थ्री बाई सिक्सटीन था, तो यहाँ से चार किलोमीटर प्रति घंटे आ गया। तो यू जो अप स्ट्रीम स्पीड आई है वो मेरी फोर किलोमीटर पर पर आ रही है। यहाँ पे थोड़ा करेक्शन कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। यहाँ पे जब मैंने फोर्टी फाइव अपॉन फोर को जब मैंने आवर्स में कन्वर्ट किया था सिक्सटी से डिवाइड करके, तो ये मेरा तीन बटे चार घंटे निकल के आया था, है ना। यहाँ सॉरी तीन बटे चार फिर बोल रहे हैं, देखो ये हमारा फोर फोर जा सिक्सटीन, तीन बटे सोलह घंटे निकल के आया था। तो यहां से इस तीन बटे चार किलोमीटर को तीन बटे सोलह घंटे से डिवाइड करोगे तो चार किलोमीटर प्रति घंटे आ जाएगा, फोर किलोमीटर पर आवर। अब यू की वैल्यू चाहिए तो आप इन दोनों को जोड़ के आधा करोगे, यानी आप इसको सिक्स प्लस फोर, ठीक है, six plus four divide by two, आपका जवाब आ गया पांच किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर, और ये यू की वैल्यू रही। क्लियर इतना? तो इस क्वेश्चन में आपने देखा बस थोड़ी सी हमने कैलकुलेशन बढ़ाने की कोशिश की, और तो कुछ नहीं किया ना। इस क्वेश्चन में मैंने थोड़ी सी सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन बढ़ाने की कोशिश की और कुछ नहीं। दोस्तों देखो तीन सवाल आप लोग कर चुके हो, हम आप लोगों से बस इतना चाहते हैं कि आप एक बार सेशन को सारे लोग लाइक कर दो, ठीक है, और एक बार शेयर कर दो अपने दोस्तों के बीच में, ठीक है। एक बार सारे लोग सेशन को लाइक कर दो, अगर जितने लोगों ने नहीं किया है। चैनल पे अगर आप नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। बिल्कुल भाई मोनिका गुप्ता, सुनील साहू, बिल्कुल फाइव किलोमीटर पर आवर सही आंसर है। आ जाइए इस सवाल पे। बिल्कुल आवेज खान फोर सही है।
<clears throat> ओके ठीक है भाई, शुरू किया जाए। अच्छा एक चीज का जवाब दें आप सारे लोग। इसमें आपसे यह कहा जा रहा है कि एक आदमी धारा की विपरीत दिशा में एक निश्चित दूरी तय करने में धारा की अनुकूल दिशा के द्वारा लिए गए समय का दो गुना समय लेता है, ऐसे आपको बोला गया। यानी कि आप कह रहे हो यहां पे कि अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम, ठीक है भाई, अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम का यहां पे आपको टाइम का रिलेशन दिया गया है, है ना। आप अगर ध्यान से देखो तो आपको टाइम का रिलेशन दिया गया, बोला गया कि जो धारा की भाई टाइम तो प्रतिकूल दिशा में ज्यादा लगेगा, डाउन स्ट्रीम में तो उतना टाइम लगेगा नहीं, यानी बोला गया है कि दो गुना समय लेता है, यानी अगर डाउन स्ट्रीम में उसको एक घंटे लगते हैं तो अप स्ट्रीम में दो घंटे लगते होंगे। यहाँ पे टू रेशियो वन बन रहा है, टाइम का रिलेशन टू रेशियो वन बन रहा है। और रिसेंटली आपने स्पीड टाइम डिस्टेंस टॉपिक किया है कंप्लीट, उसकी हेल्प से आपको यह पता है कि टाइम और स्पीड का जो रिलेशन होता है मेरे भाई वो क्या होता है, इनवर्स होता है। यानी यहां पे जो इसका रेशियो बना वो क्या बन गया, वन रेशियो टू का। आपको अगर टाइम का रेशियो पता है तो आपको यह भी पता है टाइम का रेशियो अगर दिया गया है तो स्पीड का रेशियो तुरंत निकाल लोगे। आपको क्या मिला एक्चुअल में, अगर आप ध्यान दें तो यहां पे आपको अप स्ट्रीम टाइम और डाउन स्ट्रीम टाइम मिला है वन रेशियो टू का। यानी अगर आप इसको इस तरीके से बोलें, अप स्ट्रीम आपको यहां पे स्पीड का रेशियो, अप स्ट्रीम स्पीड क्या होती है दोस्तों, अप स्ट्रीम स्पीड का मतलब होता है वाई, वाई की वैल्यू वन और यहां पे आप एक्स की वैल्यू लिख सकते हैं टू। आपको ये रेशियो मिल चुका है वन और टू का, ठीक है। अब एक चीज का बताओ, अगर आपको ये रेशियो मिल चुका है, आप सारे लोग जानते हो एक कंसेप्ट हम लोगों ने अभी नोट पॉइंट के दौरान पढ़ा था कि जो हमारा दोस्तों u अपॉन v की वैल्यू होती है, u अपॉन v का मतलब बोट की स्पीड अपॉन बोट की स्पीड अपॉन स्ट्रीम की स्पीड। U अपॉन v की वैल्यू क्या होती है मेरे भाई, आप कहते हो x plus y upon x minus y, यही आप कहते हो। तो अगर हम यही x और y की वैल्यू यहां पे पुट करें तो टू प्लस वन यानी थ्री और टू माइनस वन यानी कि वन, थ्री अपॉन वन इसका रेशियो आ जाएगा, थ्री अपॉन वन आ जाएगा। अब अगर आपको u अपॉन v की वैल्यू मिल चुकी है, जबकि आपको यहां पे u की वैल्यू दे रखी है, कितने के बराबर u की वैल्यू, शांत जल में एक नाव 36 किलोमीटर की दूरी चार घंटे में कवर करती है, यानी u की वैल्यू कितने के बराबर आपको दे रखा है इनडायरेक्टली, छत्तीस बटे चार यानी नौ किलोमीटर प्रति घंटे। U की वैल्यू आपको नाइन किलोमीटर पर आवर आपको दे रखी है। यानी कि अगर इसी तीन की वैल्यू, ध्यान से देखो, इसी तीन की वैल्यू क्वेश्चन ने अगर आपको दोस्तों नौ किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर दे रखी है तो इस वन की वैल्यू क्या होगी, तो आप सबको दिख रहा है थ्री थ्री जा नाइन, नाइन यानी तीन किलोमीटर प्रति घंटे। यानी आप सबको दिख गया यहां पे दोस्तों कि v की वैल्यू कितने के बराबर वन, u की वैल्यू कितने के बराबर थ्री। ठीक है, क्लियर इतना? ठीक है भाई, डन।
4.5 4.5 आपसे क्या पूछा गया है, तो धारा की चाल ज्ञात कीजिए। धारा की चाल तो तीन किलोमीटर प्रति घंटे आ रही है, आप लोगों को कैसे आ रहा है? एक बार फिर देख ले, एक धारा की विपरीत दिशा में एक निश्चित दूरी तय करने में धारा के अनुकूल दिशा में लिए गए समय का दो गुना समय लेता है। सही है भाई, a man takes twice as long मानी डबल समय लेता है। अगर टाइम का रेशियो यहाँ पे डबल है, टू रेशियो वन है, तो स्पीड का रेशियो वन रेशियो टू हो जाएगा, बिल्कुल सही बात। और वन रेशियो टू का मतलब हुआ आपको अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम का मिल गया, अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम का भाई रेशियो मिल गया, और दो और एक रखोगे, दो एक तीन और दो में एक घटा दो एक, यानी कि आपको you upon we का जो रेशियो मिला वो थ्री अपॉन वन मिल गया। और इस तीन की वैल्यू आपको छत्तीस बटे चार नौ दे रखी, यू की वैल्यू अगर आपको नौ के बराबर है तो वन की वैल्यू तीन किलोमीटर प्रति घंटे, कहानी खत्म। इसमें इतना आपको फोर पॉइंट फाइव, फोर पॉइंट फाइव कहां से आप लोग निकाल रहे थे भाई? फिर से अब चलो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर से हम आपको दिखा देते हैं। एक चीज आप सारे लोग बताओ, फिर से सॉल्व कर देते, कोई दिक्कत नहीं। आप ये देखो, आपको यहां पे अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम टाइम का रेशियो दिया गया था। टाइम अप स्ट्रीम, ध्यान से देखो, time up stream upon time down stream, आपको टाइम अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम का रेशियो दिया गया था दो बटे एक के बराबर। और अगर ये दो बटे एक है तो आपको पता है कि स्पीड का रेशियो आ जाएगा। भाई स्पीड का रेशियो क्या होगा, स्पीड अप स्ट्रीम यानी y upon speed down stream यानी x। अगर टाइम का रेशियो टू रेशियो वन है तो स्पीड का रेशियो कितना आ जाएगा, one upon two, y upon x की वैल्यू वन अपॉन टू के बराबर। आपको यह पता है कि u upon we जो होता है वो x plus y upon x minus y होता है। एक्स वाई क्या है यहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों एक्स वाई क्या है, अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम स्पीड है। अब इसका मतलब आप यहाँ पे रखोगे दो और एक तीन, तीन बटे एक हो गया। इसका मतलब u की वैल्यू अगर तीन है तो v की वैल्यू एक है, और तीन की वैल्यू क्वेश्चन ने दे रखी है नौ किलोमीटर प्रति घंटे। कहां दे रखी है, ये दिया है कि छत्तीस किलोमीटर की दूरी शांत जल में छत्तीस किलोमीटर की दूरी चार घंटे में कवर की जा रही है। इसका मतलब अगर थ्री की वैल्यू नाइन के बराबर तो वन यूनिट की वैल्यू थ्री, यहां से वन यूनिट की वैल्यू थ्री का मतलब थ्री किलोमीटर पर आवर आपका आंसर आ गया। क्लियर? बहुत सारे बच्चे four point four point five बता रहे थे, देख लो बेटे कहां गलती कर रहे थे आप। आ जाओ अगले सवाल पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन उसी पैटर्न का है, ठीक है, किया जाए। देखो सेशन के साथ लास्ट तक कनेक्ट रहोगे, बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी, बहुत सारे शॉर्ट अप्रोचेस आपको सीखने को मिलेंगे, ठीक है, किया जाए। उसी पैटर्न का यह भी सवाल मैंने आपको दिया, ध्यान से देखना, सिमिलर पैटर्न का सवाल यहां पे है। बोल दिया मैंने कि शांत जल में जो नाव की चाल है वो धारा की चाल का 120% है, यानी कि आपको u और v का मैंने रेशियो दे दिया। भाई शांत जल में नाव की चाल धारा की चाल का 120% है, यानी भाई 120% माने 120 बटे सौ, वन ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, और वन ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड का मतलब सिक्स अपॉन फाइव, ऐसे लिख सकते हो आप सारे लोग सिक्स अपॉन फाइव। चलो भाई अगर u up, u upon v आपको मैंने आपको यहाँ पे दे दिया कि u upon v की वैल्यू सिक्स अपॉन फाइव के बराबर है, ठीक है। धारा की चाल पूछी गई आपसे, ठीक है, आपसे क्या पूछा गया दोस्तों, धारा की चाल पूछी गई, यानी आपको v की वैल्यू पूछी गई है। क्लियर?
ठीक है, u upon v आपको मिल चुका है। अब आपसे बोला जा रहा है कि नाव धारा के विरुद्ध सात घंटे में चौदह किलोमीटर की यात्रा करती है। धारा के विरुद्ध बोला जा रहा है, ठीक है, धारा के विरुद्ध यानी कि आपको अप स्ट्रीम स्पीड दी जा रही है। अप स्ट्रीम स्पीड कितनी दी जा रही है देखो तो दोस्तों, चौदह किलोमीटर की दूरी कितने घंटे में, सात घंटे में। तो चौदह बटे सात का मतलब कितना हो गया, आपने कहा दो किलोमीटर प्रति घंटे। अब मुझे इतना बताओ, ये y जो है, ये y क्या होता है, u माइनस we ही तो होता है, बताया जाए u माइनस we ही तो होता है दो किलोमीटर प्रति घंटे, y का मतलब u माइनस we होता है। चलो बहुत अच्छी बात है भाई। अब मुझे एक बात बताओ, u और v का आपको रेशियो दिया जा चुका है, u और v का रेशियो दिया जा चुका है, u की वैल्यू सिक्स और v की वैल्यू फाइव के बराबर, ऐसे दिया जा चुका है ना। आप चाहें तो यहाँ पे इसको लिख सकते हैं सिक्स के फाइव के, या फिर ऐसे ही देखो, अगर u की वैल्यू हम सिक्स रखें और यहाँ पे v की वैल्यू फाइव रखें तो सिक्स माइनस फाइव कितना हो गया दोस्तों, वन। इस वन की वैल्यू क्वेश्चन ने आपको दे रखी है दो किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर। देखो आपने लिखा ना इसी u माइनस we की वैल्यू कितने के बराबर, दो किलोमीटर प्रति घंटे, यानी इस वन की वैल्यू अगर दो किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर है, आपसे v की वैल्यू पूछी जा रही है, यानी इस फाइव की वैल्यू कितने के बराबर होगी, मल्टीप्लाइड बाई टू कर दो, आपका जवाब दस किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर। सबका आ चुका है ना, कोई दिक्कत नहीं, छोटे छोटे सवाल हैं, आप बस अप्रोचेस अपनी सही रखो, ठीक है, क्लियर। आ जाओ भाई अगले सवाल पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, टाइमर, और कोशिश करो आंसर जल्दी निकालने की, ठीक है भाई। बिल्कुल, धारा की चाल दस किलोमीटर प्रति घंटे। देखो सीखना दोस्तों, आपको सीखना, सीखने का जो जुनून है ना, वो आपको खुद पैदा करना होता है। सिखाने वाले तो हैं हम, लेकिन जब तक आपके अंदर वो ललक, वो जिज्ञासा नहीं आएगी, तब तक आप लोग परेशान रहोगे, तब तक आपके लिए फिर टॉपिक कमजोर ही बना रहेगा, ठीक है। कि six upon five ratio x upon y का है ना, ना बेटे एक्स वाई क्या होता है, एक्स वाई आपके डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम होते हैं। यहां पे जो रेशियो दिया गया था सिक्स अपॉन फाइव का, वो शांत जल में नाव की चाल यानी speed of boat in still water और स्पीड ऑफ करंट यानी यू और वी का रेशियो दिया गया था। इस जगह पे जरा ध्यान से देखें, आपका एक बहुत ही छोटा सवाल है, लेकिन अगर आप उसको छोटा सीमित रखें तो एक चीज आपसे बोला गया कि भाई एक रिवर में, एक रिवर है, यहां पे आपके दो बोट हैं, पहली बोट आपकी यहां पे है, दूसरी बोट आपकी यहां पे है, ठीक है, और इनके बीच का जो गैप है वो 125 किलोमीटर के बराबर है। इनके बीच का जो गैप है वो दोस्तों क्या है, 125 किलोमीटर। दोनों एक दूसरे के दोनों स्थानों से चलना शुरू करती हैं, ठीक है, ठीक। एक नाव धारा की दिशा में जा रही है, दूसरी नाव धारा की विपरीत दिशा में जा रही है, क्योंकि आप मान के चलो नदी हमारी इसी डायरेक्शन में, किसी एक डायरेक्शन में फ्लो कर रही है, यानी एक दूसरे की विपरीत दिशा में चल रही है।
और आपको बोला गया है शांत जल में उनकी जो चाल है वो 14 किलोमीटर प्रति घंटे और 11 किलोमीटर प्रति घंटे। ये इसकी स्पीड दे रखी है 14 किलोमीटर पर आवर और इसकी स्पीड है दोस्तों 11 किलोमीटर पर आवर। ये दोनों बोट एक दूसरे की दिशा में चलना शुरू करती हैं। अब इनके बीच का जो गैप है वो है 125 किलोमीटर के बराबर। इनके बीच का जो गैप है वो 125 किलोमीटर है। यहां पे आपको ये दोस्तों रिवर दी गई है। चलो ठीक है भाई, अगर रिवर की भी स्पीड को हम मान ले दोस्तों, वी मान लें, तो इसका मतलब यह हो रहा है कि यहां से जो पहली वाली बोट चलेगी, अगर वो धारा की दिशा में जा रही है, इसका मतलब ये किस स्पीड से जा रही होगी दोस्तों, 14 प्लस we से, इससे चलेगी। और दूसरी वाली जो विपरीत दिशा में जा रही है वो आप देखो तो किससे चलेगी भाई, 11 माइनस we से चलेगी। अप स्ट्रीम में जा रही तो 11 माइनस we से चलेगी। अब रिलेटिव स्पीड आप सबने पढ़ रखा है, टाइम क्या होगा दोस्तों, दोनों के बीच का गैप कितना है 125 किलोमीटर और डिवाइड बाई दोनों इफेक्टिव स्पीड, दोनों स्पीड जो है उनका सम। तो ये 14 प्लस we और 11 माइनस we दोनों क्या होंगे, आपस में ऐड होंगे। ये 14 प्लस we और 11 माइनस we दोनों आपस में ऐड होंगे, तो 14 प्लस we और प्लस 11 माइनस we, यहां से वी और वी मेरा टर्मिनेट हो गया। ये चीज आपके लिए नोट पॉइंट बनी, एक चीज ध्यान रखना, कभी भी अगर रिलेटिव स्पीड आप नदी के अंदर लगाते हैं, नदी में आप तैर, मतलब नदी में दो ऑब्जेक्ट मूव कर रहे हैं, दो बोट आपकी मूव कर रही हैं एक दूसरे की विपरीत दिशा में, तो ये बात ध्यान रखना, कभी भी वहां पे जो धारा की चाल है, जो नदी की चाल है दोस्तों, बोट की चाल, सॉरी, जो धारा की चाल है वो चाल कभी भी कंसीडर नहीं की जाती, ठीक है, क्योंकि उसका कोई यूज नहीं होता, लास्ट में वो कट ही जाती है। तो बस आपको यही देखना था इस सवाल को सॉल्व करने के लिए, ये तो आपको पूरा समझाने का कायदा रहा, आपको लास्ट में बस इतना ही देखना है। आपसे टाइम पूछा गया था, टाइम आप डायरेक्ट निकालो, इसको हटा दे रहे भाई पूरा, ठीक है। आपको टाइम पूछा गया था, डायरेक्ट आप टाइम लिखते, बीच भाई बीच की दूरी कितनी है 125, दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में जा रही है, किस स्पीड से, 14 और 11 की स्पीड से जा रही है, दोनों को बस ऐड कर दो, 14 प्लस 11, इसको सॉल्व किया आपने, 125/25, आपका जवाब 5 घंटे के बराबर। क्लियर इतना? बस ये चीज बिल्कुल बिल्कुल पवन सिंह भाई सही है आपका, बस इतना ही ध्यान रखना कि यहां पे जो स्ट्रीम की स्पीड, धारा की चाल है, वो कंसीडर नहीं की जाएगी, ठीक है। ओके, अब तक का सेशन पसंद आया तो दोस्तों लाइक वाइक भी टच करते रहना आप सारे लोग, ठीक है। ओके, अगले सवाल में पढ़ा जाए नेक्स्ट, ठीक। <clears throat> इस सवाल के बाद ना पहले सारे लोग सेशन को लाइक कर देना, करते नहीं हो तुम लोग, सारे लोग सेशन को लाइक करना। अभी फिलहाल यहाँ पे देखते हैं क्या बोला गया। एक नाविक एक निश्चित दूरी को धारा की दिशा में दो घंटे में और धारा की विपरीत दिशा में तीन घंटे में। यानी साफ तौर पे अगर आप देखो दोस्तों तो यहाँ पे बोला गया है कि a boatman can row certain distance down stream in two hours and up stream in same distance, देखो सेम है, सेम डिस्टेंस इन थ्री आवर्स। यानी कि आपको मेरे भाई टाइम का रिलेशन दिया गया है अप स्ट्रीम, ठीक है, और डाउन स्ट्रीम का टाइम का रिलेशन दिया गया है। और क्या बोला गया, अप स्ट्रीम में तीन घंटे लगते हैं, डाउन स्ट्रीम में दो घंटे लगते हैं। सबको दिख रहा है। अब एक बात बताओ, अगर आपको टाइम का रिलेशन दिया गया है तो आपको स्पीड का रिलेशन तुरंत मिल जाएगा। क्या होता है भाई, इसका इनवर्स होता है भाई। अगर वो रेशियो हमारा थ्री रेशियो टू था तो आपको यहाँ पे स्पीड का रिलेशन टू रेशियो थ्री मिल गया। क्लियर इतना। और अप स्ट्रीम स्पीड और डाउन स्ट्रीम स्पीड क्या सिंबल यूज करते हो, y use करते हो ना, यानी कि y अपॉन एक्स की वैल्यू आपको टू अपॉन थ्री के बराबर दे रखी है। अगर आपको y अपॉन एक्स पता है तो आप u अपॉन v भी तो तुरंत लिख सकते हो। क्या होता है u upon v, x plus y upon x minus y। तो x प्लस वाई यानी तीन और दो जोड़ो कितना हो जाएगा, थ्री और टू मिलके फाइव, और तीन में दो घटा दो एक, यानी u अपॉन we कितना मिल जाएगा, x plus y upon x minus y। यानी कि अगर बोट की चाल शांत जल में पांच किलोमीटर प्रति घंटे तो धारा की चाल कितने के बराबर, एक किलोमीटर प्रति घंटे। आपको बोला गया धारा की चाल चार किलोमीटर प्रति घंटे, यानी इसी वन की वैल्यू क्वेश्चन ने आपको बता दी कितने के बराबर, फोर किलोमीटर पर आवर के बराबर। तो इस फाइव की वैल्यू कितने के बराबर होगी, फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, जवाब ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर के बराबर, बीस किलोमीटर प्रति घंटे आपके सवाल का जवाब रहा। ठीक है, आपने इस पैटर्न को बहुत इजी बना दिया क्योंकि आपने इसका बेसिक सीख लिया। आपने इसका बेसिक से मेरा मतलब आपने इसका फंडा ही सीख लिया। ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट आपका ये रहा दोस्तों। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट जाने से पहले हम आपको बता दें दक्ष 2.0 में एडमिशन लगातार चल रहे हैं, मतलब ओपन है एडमिशन। तो अब अगर आपने अभी तक एडमिशन नहीं लिया तो आप एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पे आपको इस पर्टिकुलर बैच में पूरा का पूरा SBI PO और IBPS PO को पॉइंट ध्यान में रखते हुए, ठीक है भाई, प्रीलिम्स और मेंस पूरा कवर कराया जाएगा इस पर्टिकुलर बैच में। ठीक है भाई, और ये maths का बैच है, ये भी जान लो। हाँ, एक बच्चा पूछ रहा था ना, एक्चुअली मुझे ध्यान आ गया कि सिर्फ maths ही है कि सारा कुछ है, सारा कुछ है। तो ये दोस्तों आपका maths का बैच है दक्ष 2.0, जैसे कि आपका दक्ष चल रहा है, प्रीलिम्स प्लस मेंस दोनों चीजें आपकी कवर होंगी, कंप्लीट maths बैच है। maths बैच है, 15 जून से क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। ठीक है, कूपन कोड आपको ध्यान रखना है दोस्तों Y one seven nine, जिसको अप्लाई करके अभी आप 57% का ऑफ पाएंगे इस पर्टिकुलर बैच पे। ठीक है भाई, और इवन कोई भी प्रोडक्ट आपको लेना है, कोई भी आपको टेस्ट सीरीज कुछ भी लेना है तो वहां पे आप Y one seven nine apply करके 57% का ऑफ ले सकते हैं। इस 15 जून से जो क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं इसकी टाइमिंग है दोस्तों 7 PM to 8:30 PM। ठीक है, शाम को डेढ़ डेढ़ घंटे की डेली क्लासेस चलेगी। आइए स्टार्ट करते हैं आगे। ठीक, ये मैंने आपको बता दिया जो आपका मंथ एंड मंथ एंड का ऑफर चल रहा है। अच्छा, इसमें सबसे अच्छी बात यह है इस ऑफर में कि यहाँ पे एक्सटेंडेड वैलिडिटी, यानी जो भी आपको वैलिडिटी कोर्स में है उससे दो महीने एक्स्ट्रा वैलिडिटी इस पर्टिकुलर, अगर अभी आप इस कोड को अप्लाई करके लेते हो कोई भी आ, किसी भी बैच में एडमिशन, तो यहाँ पे आपको दो महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी फिलहाल आपको मिल जाएगी। ठीक है, अगर SBI Clerk मेंस का बैच अगर आपको ज्वाइन करना है तो वो भी आपका बैच है दोस्तों, ठीक है, जहां पे maths हम ले रहे हैं, संतोष कुमार रे सर आपके इंग्लिश की क्लास ले रहे हैं, जीए के लिए आशीष गौतम सर क्लास ले रहे हैं दोस्तों, और साथ ही साथ, ठीक है, साथ ही साथ आपकी क्लास वो रीजनिंग सौरभ सर, ठीक है, क्लियर। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग, इस सवाल पे आ जाओ फटाफट से, किया जाए। ओके टाइमर शुरू करो तो भाई फटाफट से एकदम। हाँ भाई दीपक कुमार बिल्कुल होगी, अभी आपको बताया भी थे कि अभी क्लास होगी। वाह सोमिक राय <clears throat> ठीक है। अरे साक्षी जायसवाल क्लास क्यों ओवर होगी बेटा, अभी अभी तो क्लास चल ही रही है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखा जाए, अब क्वेश्चन थोड़ा सा और आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, अभी क्वेश्चन आपकी और आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, देखा जाए ध्यान से। इसमें आपसे सबसे पहले बोला जा रहा है, ध्यान से पढ़ना, ठीक है, speed of a boat in still water 5 kilometre per hour और स्पीड ऑफ करंट कितना है 3 किलोमीटर पर आवर, यानी u की वैल्यू आपको 5 दे रखी है और v की वैल्यू आपको दोस्तों 3 दे रखी है, ये आपको क्वेश्चन ने दिया है। अब बोला क्या, time taken to cover a certain distance upstream in 8 hours, time taken to cover a certain distance upstream is 8 hours, ठीक है। Then how long will the boat take to cover the same distance in the same distance in downstream, ठीक है, यानी एक निश्चित दूरी को। तो अब आपका, अब आपका जवाब, अब आपका, आपका ये होना चाहिए कि डिस्टेंस कितनी है, कितनी डिस्टेंस वो कवर कर रहा है, पहले तो वो देख लो आप। डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम। आपकी बोट किस में जा रही थी, किस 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 दिशा में जा रही थी, अप स्ट्रीम में जा रही थी भाई। अप स्ट्रीम का मतलब क्या होता है, आप कहते हो कि दोनों u माइनस we, यानी आपको अगर आ, मतलब स्पीड चाहिए अप स्ट्रीम तो आप 5 माइनस थ्री करोगे। ये हो गई हमारी क्या स्पीड मल्टीप्लाइड बाई टाइम आपको दिया है 8 घंटे के बराबर, यानी ये कितना आ गया 2 गुणे आठ कितना हो गया दोस्तों 16 हो गया, यानी कि वो डिस्टेंस है एक्चुअल में 16 किलोमीटर के बराबर। और ये जो 16 किलोमीटर आपको दिया गया है, आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए टाइम कितना लगेगा जब यही बोट आपकी दोस्तों किसमें चल रही हो, अप स्ट्रीम, यही बोट आपकी किसमें चल रही हो, डाउन स्ट्रीम में चल रही हो। तो डाउन स्ट्रीम में क्या बदलेगा, आपकी चाल बदल जाएगी। अब की बार क्या होगा, दोनों का सम हो जाएगा, तो आप क्या लिखोगे 5 प्लस थ्री। अभी क्या किया आपने, डिस्टेंस अपॉन स्पीड कर दिया, आपका जवाब कितने के बराबर, 2 घंटे के बराबर। क्लियर, ठीक है सर। वाटर स्टिल है तो करंट की स्पीड कैसी, बेटे कहां लिखा है वाटर स्पीड है, स्टिल है बताओ। यहां पे आपको speed of boat in still water दिया गया, ये वाटर स्टिल अलग है, उस पर्टिकुलर बोट की स्पीड है। स्पीड ऑफ करंट जिस नदी में आपको तैराना है अपनी बोट को, उसकी करंट की स्पीड दे रखी है ना 3 किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है। आ जाओ अगले सवाल पे।
ठीक है, <clears throat> देखो हम आपको बताएं, जैसे आज आपका बोट एंड स्ट्रीम पे पर्टिकुलर हमने सेशन ले लिया, ठीक है। आ, कल से जैसे कल क्या होगा हम लोग डिस्कस करेंगे, कल वाले सेशन में हम लोग लाइव, कल सैटरडे है ना, तो कल शाम, कल सुबह, जो सुबह हम लोग की नौ बजे क्लास होती है यूट्यूब पे, तो सुबह वाली क्लास में हम लोग टेस्ट टेस्ट करेंगे, ठीक है। बोट एंड स्ट्रीम के और मिसलेनियस प्रॉब्लम हम रैंडम रैंडम आपके मिसलेनियस सेशन जो हम लोग लेंगे तो उसमें हम लोग करते रहेंगे, ठीक है भाई, राइट, उसमें हम लोग करते रहेंगे, ठीक है। आइए अगले सवाल पे बढ़ते हैं। यहां पे आपसे कहा जा रहा है दोस्तों कि down stream speed, down stream speed of down stream speed of a boat is 5 kilometre per hour more than the up stream speed. यानी कि आपको यहां पे दोस्तों क्या दिया गया है, आपको यहां पे x माइनस वाई दिया गया है और कितने के बराबर, 5 किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर। क्लियर है। अच्छा, x की जगह पे आप क्या लिख सकते हो, जरा ये बता दो, थोड़ा बहुत ये पहले जितना पढ़े हैं उतने से ही सॉल्व कर लेते हैं। x की जगह पे आप क्या लिख सकते हो, u plus v minus y की जगह पे आप क्या लिख सकते हो, u माइनस we, और बराबर कितने के है, 5 किलोमीटर प्रति घंटे के। V और यहां पे देखो u और u कटेगा, v और v जुड़ जाएगा, 2v की वैल्यू 5 के बराबर, तो यहां से v की वैल्यू आ गई आपके सामने 2.5 किलोमीटर प्रति घंटे के बराबर। V की वैल्यू कितने के बराबर आ गई, 2.5 किलोमीटर पर आवर के बराबर। फिर आपसे बोला गया कि स्पीड ऑफ बोट जो है, ध्यान से समझना, speed of boat in still water is 280% more than the speed of stream. यानी अब यहां से आप u की वैल्यू भी निकाल सकते हो। आपसे बोला गया है यहां पे, इस रिलेशन को समझना जरा, यहां से आपको बोला गया है कि speed of boat in still water 280% ज्यादा है। 280% ज्यादा का मतलब कितना परसेंट है, 380% है। किसका, v का, ठीक है। यानी v को हम नीचे लिख सकते हैं इस तरीके से। क्लियर इतना? या फिर ऐसे ही लिखो अगर आपका मन नहीं कर रहा है, ऐसे ही लिख दो आप ही, बस इतना कर दो, थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो, दो से और कैंसिल कर दोगे तो कितना आ जाएगा, उन्नीस बटे पांच आ जाएगा। ऐसे आप लिख सकते हो। यहां तक कहानी क्लियर है। यानी कि अगर u की वैल्यू निकालनी है तो आप कह सकते हो 19 अपॉन फाइव ऑफ v, तो v की वैल्यू कितनी है, 2.5 है, तो आप u की वैल्यू कितनी लिख सकते हो, 0.5, उन्नीस पच्चीस कितना हो जाएगा, पंचानवे, यानी 9.5 किलोमीटर पर आवर। देखो जो जो रिलेशन हम पढ़ते चल रहे हैं उतना हम परफॉर्म करते चल रहे हैं। आठ घंटे सबका आंसर आ रहा है, ठीक है, सबका आंसर कितना आ रहा है, आठ घंटे, आठ घंटे, आठ घंटे। क्लियर? अब एक चीज बताओ, ये बात सब लोग समझ पाए? यस या नो जल्दी से बता दो, क्या ये लोग ये बात सारे लोग समझ पाए? आगे जरा पढ़ लेते हैं। फिर कहा जा रहा है कि find the time taken by boat to travel 42 kilometre down stream and 31.5 kilometre up stream, ठीक है। तो अब देखो ये बात अगर किसी को ना समझ आई हो कि यू की वैल्यू कैसे है, तो बेटे 280% मोर बोला था, तो 280% मोर का मतलब हो गया 380%, और 380% ऑफ किसका, वी, और इसी को मैंने सिंप्लीफाई किया है 19/5। अब आपसे पूछा गया टाइम बताओ आप कितना टाइम, 42 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, क्या बोला गया, 42 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम। तो डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या होता है, u प्लस we.
डाउन स्ट्रीम का मतलब u plus we, यानी इन दोनों को जोड़ोगे तो 9.5 और 2.5 जोड़ दो, 9 2 11 और एक मिलके कितना हो जाएगा 12, ठीक है। ये हो गया down stream plus 31.5 kilometre up stream. तो 31.5 किलोमीटर अप स्ट्रीम का मतलब क्या हुआ, इसमें आप घटाएंगे 9.5 माइनस 2.5 का मतलब हो गया 7 के बराबर। अब सिंप्लीफाई कर दो थोड़ा सा, इसको आप कैंसिल करोगे भाई, किससे काट दिया जाए, 4 से काटा जाए, 4 गुणे तीन बारह और ऊपर कितना आ जाएगा, 4 से कटेगा नहीं, 3 से काटो, 3 गुणे चार बारह और फिर ऊपर कितना, या 6 से काटो यार, साफ सुथरा सुथरा दिख रहा है, छह दूना बारह और छह सत्ते बयालीस, सात बटे दो का मतलब होता है तीन दशमलव पांच और प्लस इकतीस दशमलव पांच लिखा, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, यानी कितना आ गया फोर पॉइंट फाइव। जोड़ दो, आपका जवाब 8 घंटे के बराबर, ठीक है। तो अगर आपने पॉइंट्स सीख लिए, बेसिक जो पॉइंट्स होते हैं ना वो आपने सीख लिए, तो सवाल कैसे भी बनाया जाए आप परेशान नहीं होंगे, ठीक है। अभी आपके बोट एंड स्ट्रीम में उस टाइप के बहुत सारे सवाल बनते हैं, जब टोटल टाइम दिया जाए, दो दो इक्वेशन फ्रेम होती है, उस टाइप के सवाल बनते हैं। उस टाइप के सवाल हम लोग नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे दोस्तों, ठीक है। दसवां सवाल ये है आपके सामने, आसान सवाल है और हम उम्मीद करेंगे इसका आप लोग, ये होमवर्क का सवाल है और हम ये उम्मीद करेंगे कि आप इसका आंसर सारे लोग कमेंट बॉक्स में, वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स होता है उसमें आप सारे लोग जरूर दोगे। याद फिर से दिला दें हम आपको दोस्तों कि दक्ष 2.0 में आपके सामने दक्ष का जो सेकंड सीजन है उसमें एडमिशन लगातार जारी है, तो अगर आप अभी एनरोल कराना चाहते हैं तो अभी 57% का ऑफ चल रहा है उस पर, ठीक है, मंथ एंड सेल, ठीक है, 29 तारीख हो गई है, तो आप जल्द से जल्द उसमें आप एनरोल करा सकते हैं, ठीक है। कूपन कोड ध्यान रखें दोस्तों Y one seven nine, clear, okay. बाकी कल 9 बजे हम लोग मुलाकात करेंगे, 9 बजे जो होगा हमारा वो लाइव मॉक होगा, ठीक है, जहां पे हम लोग मिसलेनियस क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, मिसलेनियस क्वेश्चन 25 क्वेश्चन इस टाइप में, ठीक है, 20 या 25, 25 प्लस ही रहेगा, 25 के अराउंड रहेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। तो 25 टेस्ट के आप देखो अर्थमेटिक कंप्लीट कर लिया, स्पीड maths कंप्लीट कर लिया आपने, अब आपकी बारी है स्पीड मेंटेन करने की, समझना ध्यान से, आपने पढ़ तो लिया अर्थमेटिक, अब आपकी बारी है दोस्तों कि इतनी कि अपनी स्पीड को, बस स्पीड, जैसे बार बार स्पीड नहीं बन रही स्पीड, तो स्पीड पे काम करना शुरू करेंगे हम लोग कल से। तो उम्मीद करेंगे सारे लोग कल 9 बजे मुलाकात करोगे। आज का सेशन अगर आपको पसंद आया दोस्तों तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट करें अपने होमवर्क वाले क्वेश्चन का आंसर, अपने थॉट्स, अपने व्यूज और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ दोस्तों, ठीक है। आगे का सेशन सवा चार बजे जस्ट दस मिनट के बाद आपसे जुड़ने वाले हैं संतोष कुमार रोज रेसर एडिटोरियल वोकैब लेकर के। तब तक आप सारे लोग दोस्तों ख्याल रखें, खुश रहें, जुड़े रहें adda247 के साथ। चलिए, thank you, bye bye, take care, have a good day.